दोस्तों यदि आप भी मेरी तरह एक यूट्यूबर हैं और आपकी ऐसी वीडियो है जिनमें आप Bollywood Song यूज़ करना चाहते हैं या फिर कोई भी बैकग्राउंड म्यूजिक यूज़ करना चाहते हैं, तो इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आप मुझसे पूछते रहते हैं, जैसे कि कितने सेकंड का हम म्यूजिक यूज करें जिससे कॉपीराइट क्लेम ना देखने को मिले, या फिर कॉपीराइट स्ट्राइक कब आता है, या फिर कॉपीराइट क्लेम से क्या फर्क पड़ता है, या फिर हम Bollywood Song को लीगली कैसे यूज कर सकते हैं अपनी वीडियोज में। ये सारे सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। यानी कि अगर आपने वीडियो को कंप्लीट देख लिया, थोड़ा बड़ा हो सकता है वीडियो, तो आप Bollywood Song और कॉपीराइटेड जो म्यूजिक होते हैं इनको यूज करने के रिलेटेड हर डाउट्स को क्लियर कर चुके होंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी Yogendra, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait only tech. दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब भी Bollywood Song को यूज करने की बात आती है YouTube पर या फिर बैकग्राउंड म्यूजिक को यूज करने की बात आती है YouTube पर, तो यहाँ पे हमेशा आपकी जो वीडियोज है वो तीन कैटेगरी में बांटी जाएगी। पहली जो कैटेगरी है वो है कॉपीराइट फ्री, सेकंड कैटेगरी है कॉपीराइट क्लेम और थर्ड कैटेगरी है कॉपीराइट स्ट्राइक। तो सबसे पहले फर्स्ट कैटेगरी की बात करते हैं, कॉपीराइट फ्री म्यूजिक क्या है। देखिए YouTube पर यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी है जहां पे आपको कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट भी मिल जाते हैं और म्यूजिक भी मिल जाते हैं। वहां पे आपको दो तरीके के म्यूजिक मिलते हैं, कुछ ऐसे म्यूजिक होते हैं जहां पर अट्रीब्यूशन आपको देना पड़ता है और कुछ ऐसे म्यूजिक होते हैं जहां पे कोई भी अट्रीब्यूशन नहीं देना पड़ता। अट्रीब्यूशन का मतलब है क्रेडिट। तो आप जब भी किसी भी ऑडियो लाइब्रेरी में, जब यूट्यूब की ऑडियो लाइब्रेरी में किसी भी सॉन्ग को यानी कि किसी भी म्यूजिक को आप वहां से डाउनलोड करके अपनी वीडियो में यूज करते हैं तो आप उसके लाइसेंस पे जाके पढ़ें, वहां पे लिखा होगा भाई अट्रीब्यूशन रिक्वायर तो आप क्रेडिट दें, अदरवाइज वहां पे लिखा है नो अट्रीब्यूशन रिक्वायर तो आपको क्रेडिट देने की कोई भी जरूरत नहीं है। इस केस में ना तो आप पे कोई कॉपीराइट स्ट्राइक आएगा और ना ही कोई कॉपीराइट क्लेम आएगा। इसके अलावा यूट्यूब का एक दूसरा तरीका यह है कि यूट्यूब पर एक चैनल है एनसीएस, वहां से भी आप म्यूजिक को यूज कर सकते हैं। म्यूजिक वहां से डाउनलोड कीजिए, अपनी वीडियो में यूज कर लीजिए, लेकिन आपको वहां पे क्रेडिट देना पड़ेगा, ये वो खुद बोलते हैं। और ये हमारी एक मॉरलिटी भी है कि यार हम उनका यूज कर रहे हैं तो हम क्रेडिट दे दें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी वेबसाइट है जैसे मिक्स किट एक वेबसाइट है और भी कई वेबसाइट के बारे में मैंने आपको बताया जहां से आप कॉपीराइट फ्री म्यूजिक लेकर यूज कर सकते हैं अपनी वीडियो में, आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो ये तो हो गई कॉपीराइट फ्री म्यूजिक की बात। अब बात करते हैं उन म्यूजिक की या फिर उन सॉन्ग्स की जहां पर कॉपीराइट क्लेम आता है। तो मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं, चाहे आप कोई भी ऐसा म्यूजिक यूज करते हैं बैकग्राउंड में जो कि कॉपीराइटेड कंटेंट है, यानी वो कॉपीराइट फ्री नहीं है, या फिर कोई बॉलीवुड का सॉन्ग यूज करते हैं या फिर हॉलीवुड का कोई सॉन्ग यूज करते हैं अपनी वीडियो में, तो आपके ऊपर आ जाता है एक कॉपीराइट क्लेम। अब एक कॉपीराइट क्लेम आना हंड्रेड परसेंट तो नहीं है, लेकिन eighty percent, eighty nine percent, eighty five percent, ninety percent आपको क्लेम मिलता ही मिलता है। अदरवाइज कुछ परसेंट ऐसे भी वीडियोज होते हैं जिनमें आप बॉलीवुड के सॉन्ग यूज करते हैं लेकिन आपको क्लेम नहीं मिलता। अब यहाँ पे YouTube क्या करता है, जितनी भी बड़ी बड़ी म्यूजिक कंपनी है जैसे जी म्यूजिक है, टिप्स म्यूजिक है, टी सीरीज है, इन सबको एक कंटेंट आईडी प्रोवाइड कराता है, YouTube का एक फीचर है। तो बड़े-बड़े जितने भी चैनल है, बड़ी-बड़ी जो म्यूजिक कंपनी को कंटेंट आईडी देता है, हर गाने के लिए एक अलग कंटेंट आईडी होती है। जैसे ही आप उस गाने का कुछ भी पार्ट यूज करते हैं अपनी वीडियो में तो कंटेंट आईडी मैच हो जाती है और ऑटोमेटिक आपके जो वीडियो है उस पर क्लेम आ जाता है। अब यहाँ पे इसमें तीन सवाल खड़े होते हैं। पहला सवाल, अगर आपकी वीडियोस में कॉपीराइट क्लेम है तो क्या आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा? तो इसमें जवाब है हाँ, बिल्कुल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा सवाल, हम कितने सेकंड का सॉन्ग यूज करें कि हमारे चैनल पर श्योर हो जाए हम कि कभी भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा? तो इसका जवाब है नहीं कर सकते। आप चाहे पांच सेकंड का करें, दस सेकंड का करें, बीस सेकंड का, कितने भी सेकंड का अगर आपने कोई Bollywood Song यूज किया है और उसका कंटेंट आईडी मैच होता है तो आपको कॉपीराइट क्लेम मिल सकता है। अब बात करते हैं कॉपीराइट क्लेम मिलने से होता क्या क्या है। पहली बात तो ये, जब भी आपको कॉपीराइट क्लेम मिलेगा तो या तो आपकी जितनी भी अर्निंग उस वीडियो से होगी वो वहां पर शेयर हो जाएगी। यानी जो कंपनी है जिसका आपने म्यूजिक यूज किया है वो ये कहती है, सॉन्ग यूज किया है वो ये कहती है कि ठीक है, अगर आपने हमारा म्यूजिक सॉन्ग यूज कर लिया है, उससे आपको मान लो आपका वीडियो वायरल हो रहा है, आपके वीडियो पर व्यूज आ रहे हैं, आपको सब्सक्राइब मिल रहे हैं या आपकी रैपो बन रही है मार्केट में, उससे उन्हें कोई मतलब नहीं है, लेकिन इस वीडियो से आप पैसा नहीं कमा सकते। अगर आप किसी भी तरीके से इस वीडियो से मोनेटाइज करके पैसा कमा रहे हैं तो वो पैसा उनको चला जाएगा। ये चीज मैं क्लियर कर देता हूं। अब यहाँ पे एक सवाल और भी खड़ा होता है कि भाई कितना परसेंट पैसा शेयर होता है। तो YouTube में अलग-अलग कंपनियों का अलग-अलग हिसाब है, कुछ में हंड्रेड परसेंट पैसा शेयर होता है, कुछ में थोड़ा कम होता है, लेकिन वो चीज क्लियर नहीं है। लेकिन एक चीज क्लियर हो गई है कि यहां पर जो भी आपका मोनेटाइज का पैसा है वहां पर शेयर होगा। इसके अलावा एक सवाल और भी खड़ा होता है, कुछ लोगों का चैनल मोनेटाइज नहीं है, यानी उनके अभी चार हजार घंटे कंप्लीट नहीं हुए, एक हजार सब्सक्राइबर कंप्लीट नहीं हुआ और उन्होंने कोई ऐसा वीडियो बना दिया जिसमें कोई बॉलीवुड का सॉन्ग यूज किया है जिस पर कंटेंट आईडी मैच हो गया है, तो उस पर ऐड दिखाई देंगे, लेकिन उस ऐड का पैसा भी उस कंपनी को चला जाएगा जिसका गाना उन्होंने यूज किया है, भले उनका चैनल मोनेटाइज ना हो। तो यहां तक कॉपीराइट क्लेम की चीजें क्लियर हो गई। इसके अलावा कॉपीराइट क्लेम से कई बार यह भी फर्क पड़ता है कि कुछ ऐसी कंपनी है वो कहते हैं कि अगर हमारा कोई म्यूजिक यूज करता है या हमारा कोई सॉन्ग यूज करता है तो ये कुछ कुछ कंट्रीज में ब्लॉक हो जाएगा, यानी आपका वीडियो कुछ कंट्री में ब्लॉक हो जाएगा या वर्ल्ड वाइड भी ब्लॉक हो सकता है। या फिर कुछ ऐसे भी रिस्ट्रिक्शन लगा के रखते हैं कि भाई ये वाला जो वीडियो है वो सिर्फ ब्राउजर पर चलेगा, मोबाइल ऐप में नहीं चलेगा। तो ये सारी चीजें होती है क्लेम में। तो ये चीजें आपको क्लियर यहाँ पे हो गई होगी। अब बात करेंगे, इसके बाद मैं बताऊंगा लीगली कैसे यूज कर सकते हैं। इसके बाद बात करेंगे स्ट्राइक की। तो यार स्ट्राइक का सीन ये है कि मान लीजिए आपने किसी छोटी मोटी म्यूजिक कंपनी का कोई म्यूजिक या कोई गाना यूज किया अपनी वीडियो में, अब उनको कोई कंटेंट आईडी तो मिला हुआ है नहीं, तो कंटेंट आईडी मैच नहीं होगा। लेकिन अगर आपका वो वीडियो उस ओनर के सामने आ गया जिसका आपने गाना या सॉन्ग यूज किया है, तो वो आपको डायरेक्ट स्ट्राइक दे देगा। अब स्ट्राइक के केस में क्या होगा कि YouTube को रिपोर्ट करेगा कि मेरा गाना या मेरा म्यूजिक यूज किया है तो ये मेरे कॉपीराइट जो अधिकार है उनका हनन है, तो आपको कॉपीराइट स्ट्राइक मिल जाएगा। एक चीज मैं क्लियर कर दूं, क्लेम आने से चैनल पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, सिर्फ रेवेन्यू शेयर होता है, या फिर आपका वीडियो अलग अलग कंडीशन की बात है, वर्ल्ड वाइड ब्लॉक हो सकता है, या फिर ब्राउजर में ही चले, मोबाइल ऐप में ना चले, इस तरह के कुछ रिस्ट्रिक्शन होते हैं। ज्यादातर जो मोस्टली ये होता है कि रेवेन्यू शेयर हो जाता है, लेकिन अगर स्ट्राइक आपके चैनल पर आता है तो ये गलत बात है आपके चैनल के लिए। अगर तीन स्ट्राइक आते हैं तो आपके चैनल को सस्पेंड भी किया जा सकता है। अब यहाँ पे चीजें ये है कि भाई या तो मान लो आपने कोई वीडियो बनाया, आपने किसी छोटी मोटी म्यूजिक कंपनी का जिसके पास कंटेंट आईडी नहीं है उसका गाना यूज किया और आपका वीडियो वायरल हो गया, आपका वीडियो किसी भी तरीके से उसके ओनर के पास पहुंच गया, तो आपको कॉपीराइट स्ट्राइक मिलेगा। अब बात करते हैं कि भाई लीगली हम कैसे यूज कर सकते हैं Bollywood Song को। तो मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं, सबसे पहले जब भी आप कोई म्यूजिक यूज करते हैं अपने वीडियो में तो उस वीडियो को हमेशा अनलिस्टेड करिए। सबसे पहले अनलिस्टेड करिए, पाँच दस मिनट वेट कीजिए, आपको हाथों हाथ अगर कंटेंट आईडी मैच होगा तो कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा। आपको ये चीज क्लियर हो जाएगी कि यार कॉपीराइट क्लेम आ गया है, मैं इस वीडियो से पैसा नहीं कमा पाऊंगा, लेकिन मेरा वीडियो YouTube पर रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ज्यादातर जो मेजोरिटी में बड़ी म्यूजिक कंपनी है वो हमेशा कॉपीराइट क्लेम देती है। तो वहां पे अगर आप उनके साथ जाना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप गाना चेंज कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि ठीक है यार मुझे पैसा नहीं चाहिए लेकिन मुझे यही वीडियो अपलोड करना है, तो आप वीडियो को पब्लिश कर दीजिए, सिर्फ आपको पैसा नहीं मिलेगा क्योंकि रेवेन्यू शेयर हो जाएगा, बाकी आपका गाना चलता रहेगा, मतलब आपका वीडियो चलता रहेगा। और आप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले वीडियो को अनलिस्टेड करें कुछ देर और आप देखें कि इस पर क्लेम आया है, कंटेंट आईडी मैच हुआ है या नहीं हुआ है। लेकिन मान लीजिए आपने कोई गाना यूज किया किसी भी छोटी मोटी म्यूजिक कंपनी का और आपको पाँच सात मिनट आपने वेट किया, आपको कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं मिला, तो अब आपको जीवन भर डर डर के रहना पड़ेगा कि यार पता नहीं कब ये मेरा वीडियो वायरल हो जाए, कब किसी जिसका मैंने गाना यूज किया उस ओनर को पता चल जाए, वो हमें कॉपीराइट स्ट्राइक डाल दे। तो ऐसे केस में मैं आपको एक चीज क्लियर कर देता हूँ, स्ट्राइक हमारे चैनल के लिए बहुत बुरी बात होती है। तो जब भी आप कोई ऐसा गाना यूज कर रहे हैं कि भाई इस पर कोई स्ट्राइक आ सकता है, तो उसके लिए आपको उनसे परमिशन लेनी पड़ेगी जिनका आप गाना यूज करते हैं। उससे पहले मैं आपको एक चीज और क्लियर कर दूं कि जब भी आप मान लो कोई गाना यूज करना चाहते हैं तो पहले कई बार क्या होता है कि आप कई बार ऐसी कोई वीडियो बनाते हैं जो एक गाने के रिलेटेड ही वीडियो होती है, यानी कि एक गाना है उसके रिगार्डिंग ही आपने एक वीडियो बना दिया, अगर वो गाना जो आपने यूज किया है उस गाने को उस वीडियो में से हटा दिया जाएगा तो वीडियो का कुछ मतलब नहीं रह जाएगा। मान लीजिए आपने कोई ऐसा वीडियो बनाया और YouTube पर डाला और आपके ऊपर कॉपीराइट क्लेम आ गया, अब आपको गाना बदलना है क्योंकि आप नहीं चाहते कि रेवेन्यू शेयर हो, तो इस कंडीशन में आपको पूरा वीडियो दोबारा बनाना पड़ेगा। तो बेस्ट तरीका तो यही है कि आप कोई भी एक ब्लैंक वीडियो बनाए, उस पर वो म्यूजिक लगाए और सीधा अपलोड करें अनलिस्टेड करके, आपको पता चल जाएगा कि इस पर कंटेंट आईडी मैच होता है या नहीं होता है। उसके बाद आपकी मर्जी है आप गाने को पब्लिश करना चाहें या नहीं करना चाहें। लेकिन अगर ऐसा लगता है कि यार कोई भी ऐसा कोई क्लेम आया ही नहीं है, यानी कि उसके पास कंटेंट आईडी नहीं है, तो अब आपको ये डर तो रहेगा कि कभी भी कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाएगा। तो इसके लिए आप जो गाने का ऑनर है उसको एज ए मे-, मेल पर लिखें और उनसे आप परमिशन ले सकते हैं। हो सकता है वो आपको परमिशन दे दे, वो कह दे कि आप हमको क्रेडिट दे दे, या फिर हमारे आपके जो वीडियो का टाइटल है उसमें हमारे गाने का नाम लिख दे, हमारी म्यूजिक कंपनी का नाम लिख दे, हमें फीचर कर दे। अगर वो इस तरह की कोई शर्त रखता है तो आप उसके साथ जा सकते हैं और एक लिखित में परमिशन ले सकते हैं। इसको मैं आपको क्लियर कर देता हूं, अगर आप लिखित में परमिशन लेंगे तो मोस्टली तो ये होगा कि आपका वीडियो भले ही कितना ही वायरल हो जाए, सामने वाला एज ए ह्यूमैनिटी आपको कभी भी स्ट्राइक नहीं देगा। लेकिन फिर भी अगर वो YouTube को कंप्लेंट करेगा स्ट्राइक के लिए, फिर भी अगर वो करेगा तो आप कम से कम YouTube को दिखा सकते हैं कि मैंने इनसे लिखित में परमिशन लिया था, तो YouTube उसकी स्ट्राइक को नहीं मानेगा। अदरवाइज उसको यूज ना करें।
ऐसे गाने को जिस पर हाथों हाथ अनलिस्टेड करने पर कोई क्लेम नहीं आता है, मतलब इस पर कभी स्ट्राइक आ सकता है जब ये वीडियो उस ओनर के पास जाएगा, तो उस केस में आपको लिखित परमिशन जरूर लेनी चाहिए। अब यहाँ पर एक चीज और निकल के आते हैं कि बहुत सारे जो रिएक्शन वीडियो बनते हैं, ये बहुत सारे म्यूजिक वीडियो पर रिएक्शन देते हैं, तो इनको स्ट्राइक क्यों नहीं मिलता है? तो YouTube का यहाँ पे क्लोज ये है कि भाई अगर मान लीजिए कोई भी एक गाना है, मैं उसका रिव्यू कर रहा हूँ, रिएक्शन दे रहा हूँ उस पर, तो मैं छोटे से पार्ट में उस गाने को चलाऊंगा, भले ही पूरा पूरा गाना मैं दिखा रहा हूँ कट कट करके और उस पर रिएक्शन दे रहा हूँ। तो YouTube ये कहता है कि अगर मान लीजिए आप किसी कंटेंट को रिव्यू कर रहे हो, यानी कि रिएक्शन कर रहे हो, तो जो बड़े-बड़े क्रिएटर हैं जो कि रिएक्शन देते हैं, तो मूवी वाले होते हैं या फिर मूवी ट्रेलर बनाते हैं, मूवी बनाते हैं या फिर म्यूजिक बनाते हैं, तो उनको भी लगता है कि अरे क्रिएटर काफी ज्यादा पॉपुलर है, अगर ये हमारी चीज पर एक रिएक्शन देंगे तो हमारी पॉपुलैरिटी बनेगी, तो उनको स्ट्राइक वो नहीं देते हैं उस केस में। दूसरी बात यह है कि अगर मान लीजिए आपने कोई मूवी का ट्रेलर लिया और उस पर रिएक्शन दे रहे हो, तो उस केस में YouTube ये कहता है कि अगर आपने जो वीडियो बनाया है रिएक्शन वाला वो ऐसा है जो कि जो ओरिजिनल आपने जो मूवी का ट्रेलर लिया है उससे बहुत अलग है, उसका अलग ही मोटो है, अलग ही मोरल है, तो शायद आपको स्ट्राइक नहीं मिलेगा। लेकिन अगर जिसने मूवी बनाई है, मूवी का जो ट्रेलर है, उसने ये साबित कर दिया कि आपके रिएक्शन देने से उनको प्रॉब्लम हुई है, उनके व्यूज लॉस हो गए या उनको कहीं ना कहीं नुकसान हुआ है, तो वो आपको स्ट्राइक दे सकते हैं। ये चीज मैं क्लियर कर दूं। लेकिन ज्यादातर होता यह है कि आप बहुत कहते हो कि बड़े-बड़े जो रिएक्शन देते हैं, बड़े-बड़े क्रिएटर हैं, उनको कॉपीराइट स्ट्राइक क्यों नहीं आता? उसका कारण यह है कि मूवी कंपनी वाले सोचते हैं कि यार ये क्रिएटर तो पहले से पॉपुलर है, अगर हमारी किसी भी कंटेंट पर ये रिएक्शन देते तो हमारा कंटेंट ही पॉपुलर होगा, इसलिए उनको स्ट्राइक नहीं मिलती है। तो अब शायद आपके दिमाग से सारी चीजें निकल गई होगी कि आप कितने भी सेकंड का म्यूजिक करें, यूज करें, आपको भैया क्लेम आ सकता है, श्योरिटी बिल्कुल भी नहीं है। और दूसरी बात यह कि अगर आप कोई भी ऐसा म्यूजिक यूज करते हैं जिसमें आपको हाथों हाथ अनलिस्टेड में क्लेम नहीं दिखाता है, मतलब इस पे कभी भी स्ट्राइक आ सकता है, तो उसके लिखित में परमिशन जरूर लें। इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। आई थिंक सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर Bollywood Song यूज करने के रिलेटेड या फिर किसी भी बैकग्राउंड म्यूजिक को यूज करने के रिलेटेड आपका कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट में जरूर लिखें। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक करें। इसी तरह के वीडियोज मैं आपके लिए हमेशा बनाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।